नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study today with Biplab में। आज के इस वीडियो में हम मानक रूप में बदलना सीखेंगे। किसी भी परिमेय संख्या को आप किस तरह से मानक रूप में बदल सकते हो। यह वीडियो क्लास एट के स्टूडेंट्स के लिए है, ठीक है। वीडियो को कंप्लीट देखना, वीडियो को लाइक करना, सभी दोस्तों में शेयर करना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला प्रश्न है यहाँ पर आपका, पहला प्रश्न है आपका छत्तीस बटा माइनस चौबीस। तो चलिए पहले इस परिमेय संख्या को मानक रूप में बदलते हैं। देखिए पहला प्रश्न है आपका यहाँ पर छत्तीस बटा माइनस चौबीस, इस परिमेय संख्या को कैसे मानक रूप में बदलेंगे। देखिए सबसे पहले तो आपको क्या करना है, यहाँ पर छत्तीस और जो चौबीस है यहाँ पर दोनों का क्या करना है, म स निकालना है, एच सी एफ निकालना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, एच सी एफ निकालना है, म स निकालना है। तो यहाँ पर म स हो गया आपका बारह, तो आपको यहाँ पर लिखना है छत्तीस और चौबीस का म स कि एच सी एफ हो गया आपका कितना, बारह। तो आपको क्या करना है, अब क्या करना है, ये जो छत्तीस है और चौबीस है दोनों को, अंश को और हर को, दोनों को क्या करना है, बारह से जो है भागा करना है। बारह से जो म सौ निकला यहाँ पर बारह, ये बारह से आपको क्या करना है, दोनों को भागा करना है, ठीक है। भागा करने से आ जाएगा आपका बारह या छत्तीस, यानी कि तीन होगा। यहाँ पर बारह दूनी चौबीस, दो होगा, और यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर माइनस लगा देना, ठीक है। ये हो गया आपका मानक रूप। किसी भी परिमेय संख्या को मानक रूप में बदलना बहुत ही आसान है, कुछ नहीं करना है। आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको मौसा निकालना है। जितना मौसा निकलेगा यानी कि एच सी एफ निकलेगा उतना से आपको क्या करना है, दोनों को भागा कर देना है, अंश को और हर को, ठीक है। भागा कर देने से जो उत्तर निकलेगा वो हो जाएगा आपका मानक रूप, ठीक है। इसी तरह आप किसी भी परिमेय संख्या का मानक रूप निकाल सकते हो। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट प्रश्न है आपका माइनस नौ बटा माइनस बारह। देखो यहाँ पर भी आपको क्या करना है, पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको ऐसे आप निकालना है। नौ का नौ हो जाएगा, यहाँ पर भाग घटाव करने से तीन आएगा, फिर नौ को यहाँ पर लिखना है, फिर भागा करना है तीन तिया नौ, तो आपका यहाँ पर एच सी एफ निकला, यहाँ पर तीन, आपको लिख देना है यहाँ पर कि नौ और बारह, नौ और बारह का एच सी एफ मौसा कितना आया, यहाँ पर तीन आया, तीन आपको लिख देना है। और दोनों को क्या करना है, नौ को और बारह को तीन से भागा कर देना है आपको, तीन से भागा कर देना है, तीन से, ठीक है। तीन से भागा कर देने से आ जाएगा यहाँ पर तीन तिया नौ और यहाँ पर तीन चौका बारह, यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर माइनस चिन्ह लगा देना है और यहाँ पर भी लगा देना है, ठीक है। यहाँ पर देखो ऊपर में भी माइनस है और नीचे भी माइनस है, तो हट जाएगा, ऊपर नीचे कट जाएगा, तो आपको सिर्फ लिख देना है तीन बटा चार, यानी कि धनात्मक परिमेय संख्या आ जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह आप किसी भी परिमेय संख्या का जो है मानक रूप लिख सकते हो, ठीक है, मानक रूप में बदल सकते हो। नेक्स्ट प्रश्न है आपका सोलह बटा माइनस चौबीस। देखो नेक्स्ट प्रश्न है आपका यहाँ पर सोलह बटा माइनस चौबीस, आपको क्या करना है, ऐसे अब निकालना है, मौ से निकालना है। सोलह से अगर भागा करेंगे चौबीस को तो सोलह का सोलह हो जाएगा, सोलह यानी बत्तीस हो जाएगा, तो एक से देंगे, घटाव करने से आ जाएगा आपका आठ, और सोलह जो है इधर आ जाएगा, फिर आठ से भागा करना है, आठ दूनी सोलह, ठीक है। तो आपका मौसम निकला यहाँ पर आठ, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देना है आपको कि सोलह और चौबीस का मौसा आठ लिख देना है, और दोनों संख्या को सोलह कर चौबीस को आपको क्या करना है, आठ से भागा करना है। तो आपको इस तरह से लिख देना है, ऊपर नीचे आठ आठ से भागा करना है, और भागा करने से आएगा आपका आठ दूनी सोलह, दो आएगा, और नीचे आ जाएगा आपका आठ या चौबीस, तीन आ जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है आपका यहाँ पर माइनस अट्ठाईस बटा माइनस पैंतीस, तो आपको क्या करना है, अट्ठाईस और पैंतीस को आपको जो है दोनों का ऐसे निकालना है, मौसा निकालना है। अट्ठाईस इक्का अट्ठाईस हो जाएगा आपका यहाँ पर, और यहाँ पर सात आ जाएगा घटाव करने से, ठीक है। फिर अट्ठाईस को यहाँ पर लिखना है आपको, भाज्य इसको बना देना है, और ये आपका बन जाएगा भाजक, ठीक है। फिर सात चौका अट्ठाईस चला गया, तो यहाँ पर लास्ट जो आपका लास्ट जो आपका भाजक है यहाँ पर सात है, तो इसको हम क्या मानेंगे, ऐसे आप मानेंगे। तो आपको लिख देना है यहाँ पर अट्ठाईस और पैंतीस का मौसा लिख देना है, यानी कि ऐसे आप लिख देना है सात। और अब क्या करना है आपको, अट्ठाईस को और पैंतीस को दोनों को क्या करना है, सात से भागा करना है। माइनस अट्ठाईस, यहाँ पर माइनस पैंतीस, सात से भागा करना है, सात चौका अट्ठाईस और यहाँ पर सात पंचे पैंतीस, ऊपर में भी माइनस है नीचे भी माइनस है, हट जाएगा यानी कि कट जाएगा, ऊपर नीचे आपको लिख देना है चार बटा पाँच, ये हो गया आपका उत्तर, ठीक है। इसी तरह आप किसी भी परिमेय संख्या का मानक रूप निकाल सकते हो। वीडियो को अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिए, और नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।